हेलो एवरीवन, मैं धीरज आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ। तो आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ माई advance maths notes के बारे में। यहाँ पर मैं शेयर करने वाला हूँ जो मैंने advance maths में अपने notes बनाए थे, वो notes मैं यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। और ये नोट जो, ये जो notes होने वाले हैं, ये मेरी एक ऐसी नोटबुक होने वाली है जो जिसमें सारे कॉन्सेप्ट advance maths में जो यूज होते हैं, जितने भी हमारे चैप्टर्स हैं, algebra, trigonometry, geometry, circle, mensuration, two D, mensuration, three D, उन सभी चैप्टर्स के जो फॉर्मूले वगैरह होते हैं और जो कॉन्सेप्ट होते हैं वो सभी मैंने एक कॉपी में नोट कर लिए थे, क्योंकि उससे हमें क्या हेल्प मिलती है वो चीज़ें यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल डिटेल में समझाने वाला हूँ। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपको भी एक ऐसी कॉपी बनानी चाहिए, क्योंकि यदि आप देखोगे जब आपका पेपर के लास्ट के वन मंथ या टू मंथ रह जाएँगे, लास्ट के एक से दो महीने जब आपके रह चुक रह रहे होंगे, तो आप जब इनसे रिवाइज करोगे ना तो ये आपको ऐसा लगेगा कि पूरी एडवांस मैथ काफ़ी जल्दी मैंने रिवाइज कर ली। क्योंकि आप देखोगे अरिथमेटिक हमारी अरिथमेटिक में हमारे क्वेश्चन ही क्वेश्चन हैं, एडवांस मैथ में भी क्वेश्चन ही कौन से क्वेश्चन ही क्वेश्चन हैं। लेकिन जो अरिथमेटिक और एडवांस मैथ में फर्क है वो इतना है कि यदि एडवांस मैथ में आपको फॉर्मूले नहीं पता है ना तो आप क्वेश्चन को कर ही नहीं पाओगे। आपको चाहे कितना भी कॉन्सेप्ट पता हो कि हाँ इस टाइप से ये होता है, ये होता है, लेकिन आपको सारे कॉन्सेप्ट जब तक याद नहीं होंगे तब तक आप क्वेश्चन को कर ही नहीं सकते हैं। और एडवांस मैथ में आपने एक चीज़ और देखी होगी, एक के बाद एक फॉर्मूला यहाँ पर लगता है, मतलब एक साथ कई सारे फॉर्मूले भी लग जाते हैं। तो आपको एक फॉर्मूला याद है, दूसरा याद नहीं है, तब भी वो क्वेश्चन आपका कहीं ना कहीं स्टक हो जाएगा। तो फायदा ये है कि आप ऐसी कॉपी बना लें कि जहाँ पर वो सारे फॉर्मूले जितने भी हैं वो एक जगह मेंशन हो, और ताकि आप कभी डेली वाइज अगर आपको रिवाइज करना हो, अगर डेली डेली आपको रिवाइज करना हो तो आप क्विकली सभी चीज़ों को रिवाइज कर सकें। क्योंकि मैंने भी जो अपने notes बनाए थे, इन notes में टोटल मेरे 54 पेजेस में ही ये सारे notes बन चुके थे। और इन 54, अ, 54 पेजेस जो हैं इनको रिवाइज करना इतनी बड़ी is not a big deal कि आप पर रिवीजन कर ही ना पाओ आप इन सब, मतलब डेली बेसिस पर भी या फिर आप वीकली बेसिस पर भी अगर देखें तो। क्योंकि ये 54 पेजेस को मैं मतलब 5 से 6 दिन में रिवीजन कर लिया करता था, 1 घंटे पर डे भी देकर। तो यदि आप 1 घंटे देकर इन चीज़ों को करके अपनी एडवांस मैथ को स्ट्रॉन्ग कर पा रहे हैं तो क्यों ना आप करें इन चीज़ों को। तो वही चीज़ें मैं आपको समझा रहा था यहाँ पर। तो आपको ऐसे notes बनाने चाहिए क्योंकि ये हमें सच में बहुत हेल्प करते हैं। और आप देखो, इसके अलावा आप ये भी चीज़ देखोगे ना कि आपके पास 4 सब्जेक्ट हैं, 4 सब्जेक्ट में मैथ्स हो गया आपके पास, इंग्लिश हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके हो गया, और जीके में तो हमारे पास ना जाने कितने सारे चैप्टर्स और भी हैं, कितने सारे सब्जेक्ट हैं कि आपको करंट अफेयर भी पढ़नी है, सब्जेक्ट भी पढ़ने हैं, जितने कई सारे सब्जेक्ट वगैरह आते हैं। तो इन सभी के लिए आपको अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा टाइम की रिक्वायरमेंट होती है अपने सिलेबस को जल्दी से जल्दी खत्म करने के लिए। तो कहीं पर यदि आप किसी चीज़ को कंसाइज वे में करके अपना टाइम सेव कर पा रहे हैं तो वो आपको टाइम सेव करना चाहिए, यदि आप सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से फ्लो में लाना चाहते हो। तो मैथ्स में आप यदि आप देखोगे तो अरिथमेटिक एंड एडवांस है। तो एडवांस मैथ में यदि आप देखो।
कि यदि आप फॉर्मूले की कॉपी को भी रिवाइज कर लेते हो ना, एक बार को इनकी जो कॉन्सेप्ट, एक बार जो इनकी टीचर वाली जो कॉपी होती है, जो भी आपने notes बनाए होंगे जिसमें कॉन्सेप्ट एंड एग्जाम्पल्स वो सारे जो लिखे रहते हैं, उनके अलावा यदि आप एक ऐसी कॉपी बना लो बना लो जिसमें केवल आपकी कॉन्सेप्ट एंड फॉर्मूले वगैरह ही लिखे हुए हैं, तो आप केवल इसको भी रिवाइज करोगे ना तब भी आपको उतना ही कॉन्फिडेंस आएगा जितना आप इस पूरी को रिवाइज करके आएगा। तो क्यों ना आप इसी चीज़ को रिवाइज करके अपना टाइम सेव कर लो, और वो जो आप टाइम सेव करोगे तो वो आप कहीं और भी कंट्रीब्यूट कर सकते हो कि आप जीके में एक्स्ट्रा टाइम दे लो या फिर इंग्लिश में एक्स्ट्रा टाइम दे लो इसकी वोकैब कंप्लीट करने में। तो आप जितना टाइम जहाँ जहाँ पर सेव कर सकते हो अपनी थोड़ी स्टडी को स्मार्ट वे में करके, तो वो आपको करनी चाहिए। इसलिए यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसे notes जरूर बनाएं क्योंकि ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो जो मैंने notes बनाए थे वो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि मैंने किस तरीके से अपने notes बनाए थे। और ये जो notes मैंने बनाए हैं, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा कि आप उसी को बिल्कुल फॉलो करें, कि मतलब उसी में से पढ़ते चले जाएं, क्योंकि वहां पर मैंने कुछ चीज़ें स्किप करी हैं अपनी तैयारी के दौरान। जो चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा याद हो चुकी थी, जैसे एल्जेब्रा हो गया, एल्जेब्रा में कई सारे ऐसे फॉर्मूले होते हैं जो मुझे ऑलरेडी आते थे, या फिर मुझे मतलब कई बार प्रैक्टिस करने की वजह से बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस में आने की वजह से वो याद हो चुके थे, तो वो मैंने वहाँ पर मेंशन नहीं किया है। तो आप मेरे अगर इस कॉपी को, मेरे इन notes को फॉलो करोगे तो वो चीज़ें आपकी कहीं ना कहीं रह जाएंगी। इसके बजाय मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जिस भी टीचर से पढ़ रहे हो, उन टीचर ने जो आपको कॉन्सेप्ट बताए हैं अपने अकॉर्डिंग, जो चीज़ें आपको याद नहीं हो रही है तो वहाँ पर फॉर्मूले में और कॉन्सेप्ट में आप लिख सकते हो। अपने notes से पढ़ोगे तो आपको और ज़्यादा अच्छे से रिवीजन कर पाओगे, टाइम भी सेव होगा, क्योंकि दूसरे की कॉपी से पढ़ना इतना ज़्यादा आसान भी नहीं होता। लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक बार ऐसे दिखा देता हूँ कि बनाने हमें किस तरीके से चाहिए। तो ये मेरे एल्जेब्रा के जो फॉर्मूले कुछ थे वो मैंने यहाँ पर मेंशन किए हुए थे, जो फॉर्मूले मुझे लगता था कि एक बार मैं देख लूँ तो मुझे कॉन्फिडेंस फील हो कि मैंने पूरी एल्जेब्रा रिवाइज कर ली, तो वो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिए थे। कुछ चीज़ें छोटी मोटी थी जो फॉर्मूले होते हैं छोटे मोटे, वो मैंने यहाँ पर स्किप कर दिए थे जो मुझे ऑलरेडी आते थे। अब जैसे कि x plus one upon x की मिनिमम वैल्यू टू होती है जब x इक्वल टू वन होता है, तो ये मैंने यहाँ पर ऐसे मैं लिख दिया था ये कॉन्सेप्ट। इसके अलावा एक ये फॉर्मूला हमारा होता है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. इसके चार फॉर्मूले हमारे होते हैं। एक फॉर्मूला होता है x plus y plus z, bracket में x square plus y square plus z square minus x y minus z x minus minus x y minus y z minus z x, ये एक फॉर्मूला होता है। इसके अलावा एक फॉर्मूला ये भी होता है कि x plus y plus z bracket में x plus y plus z का whole square minus thrice of x y plus y z plus z x. इसका अनदर ये फॉर्मूला भी होता है कि half of x plus y plus z ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। इसके अलावा एक ये भी फॉर्मूला होता है कि half of x plus y plus z thrice of x square plus y square plus z square minus x y x plus y plus z का होल स्क्वायर। तो यदि आप इस तरीके से सारी चीजें एक ही जगह लिख दोगे ना तो आपको बार बार एग्जाम्पल्स देखने की जरूरत नहीं पड़ोगी, पड़ेगी, क्योंकि आप देखोगे इन चारों जो फॉर्मूले हैं इनमें से कभी भी कोई भी टाइप का क्वेश्चन पूछ भी लिया जाता है। तो इस तरीके से यदि आपके चीजें आपकी फिंगर टिप्स पर होंगी तो आप क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी अटेम्प्ट कर पाओगे, जल्दी से जल्दी अपना अगर रिवीजन करना है तो वो भी कर पाओगे। तो इसलिए आपको इस तरीके से इस तरीके के notes बनाने चाहिए। इसके अलावा जो जो और भी कॉन्सेप्ट थे वो भी यहाँ पर मैंने ऐड कर दिए थे। जैसे x की power five plus one upon x की पावर फाइव का क्या फॉर्मूला होता है, x square plus one upon x square bracket में x cube plus one upon x cube minus x plus one upon x. Similarly x की power five minus one upon x की पावर फाइव का फॉर्मूला यहाँ पर लिख दिया, x की power seven plus one upon x की पावर सेवन का, x की power seven minus one upon x की पावर सेवन का। तो इस तरीके से जो जो कॉन्सेप्ट हमारे होते थे वो सभी मैंने एक ही जगह लिख दिए थे। अब जैसे कि ये हमारा फॉर्मूला है, इस पर भी काफी ज्यादा क्वेश्चन हमारे पूछ लिए जाते हैं कि a x plus b y का whole square plus a y minus b x का होल स्क्वायर क्या होता है, ब्रैकेट में a square plus b square bracket में x square plus y square. इस पर काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा ये ये कॉन्सेप्ट जिस पर भी काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a किसके बराबर होगा यदि ए बी सी हमारे ए पी में है। ए पी का मतलब इनके बीच का डिफरेंस क्या है, सेम है। यदि ए बी सी तीन नंबर है जिनके बीच का डिफरेंस सेम है तो a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a की जो वैल्यू होती है थ्राइस ऑफ डी स्क्वायर होते हैं। डी क्या है, यहाँ पर कॉमन डिफरेंस है, मान मतलब कि यहाँ पर जो इनका डिफरेंस आ रहा होगा उसका स्क्वायर करके तीन से मल्टीप्लाई आप कर दोगे तो इसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो ये हमारा काफी ज्यादा पूछा जाता है, इसलिए यहाँ पर ये भी मैंने मेंशन कर दिया था। अब इसके अलावा ये और कुछ मैंने यहाँ पर जैसे हमारे जो ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलाज जो जो भी हो सकते थे वो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिए थे। ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी होती है कि शॉर्टेस्ट मीडियन को छोड़ के ये दो अनदर जो मीडियन होते हैं इनका स्क्वायर का सम करके फोर टाइम्स जो होता है five times of A C square होता है। तो ये एक फॉर्मूला हो गया। एक ये कि जो राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसमें यदि ये हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो इससे रिलेटेड हमारी जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो सभी प्रॉपर्टीज मैंने एक ही साथ मेंशन कर दी थी। अब जो इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया, इक्विलेटरल ट्रायंगल से रिलेटेड जितने भी प्रॉपर्टीज होती थी वो सभी भी यहाँ पर मेंशन कर दी, ताकि एक ही जगह मुझे सारी चीजें मिल जाएं और इनके एग्जाम्पल्स देखने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि मेनली जो एडवांस मैथ में एग्जाम्पल्स होते हैं वो फॉर्मूले वाइज ही होते हैं। यदि आपको फॉर्मूला पता है तो आप क्वेश्चन कर ही ले जाओगे, तो क्यों ना सबसे पहले फॉर्मूले आप रिवाइज कर लो। एग्जाम्पल्स तो आप मॉक के थ्रू भी कर सकते हो कि जो आप मॉक अटेम्प्ट कर रहे होंगे वहां से भी आपके ये सब चीजें हो जाएंगी। तो ऐसे फॉर्मूले वाली कॉपी इसलिए बनाना मस्ट है कि आप बनाते हो तो ये आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगी ही करेंगी। अब जैसे पैरेललोग्राम है, इसकी, इसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज होती हैं इससे रिलेटेड जितने भी हमारे फॉर्मुलेस होते हैं वो सभी मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिए थे।
ये सभी जो हमारे दिए हैं। सिमिलरली रोम्बस के लिए, रोम्बस जो था हमारा, मतलब जितने भी हमारे चैप्टर्स थे, मैंने तो यहाँ पर कुछ स्क्रीनशॉट जो थे वो आपको समझाने के लिए अटैच यहाँ पर कर दिए थे, लेकिन आप पूरे notes भी मेरे देख सकते हो। वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दे दूंगा इसका, इसकी स्कैन कॉपी का, तो आप वहां से देख सकते हो। लेकिन मोटिव मेरा यही है कि आप इस टाइप के notes बनाओ, क्योंकि ये चीज़ें जो है ना काफ़ी आपको हेल्प करेंगी। जब आपका मेंस का एग्जाम भी होगा तो आपको जब क्विकली सभी चीज़ें रिवाइज करनी होंगी तो मुश्किल से एक हफ्ते के अंदर भी आप इन चीज़ों को रिवाइज कर सकते हो। और जब एंड टाइम आपका चल रहा होगा तो ये चीज़ें ऑलरेडी आपको रिवाइज होंगी, तो आप देख पाओगे इसको आप एक दिन के अंदर भी, एक सिंगल डे के अंदर भी आप इन चीज़ों को रिवाइज कर सकते हो, इन कंपेरिजन टू यदि आप सारे अगर एडवांस मैथ को एक बार में रिवाइज करने की सोचें तो। तो इसलिए ये चीज़ आपको करनी चाहिए। और इसी के हेल्प से मैंने अपने मैथ्स में 50 आउट ऑफ 50 भी स्कोर किया था। मेरे, मेरा सीजीएल एग्जाम में 50 आउट ऑफ 50 था, chsl में भी 50 आउट ऑफ 50 था, क्योंकि मैंने इस टाइप के notes बनाए तो मुझे भी हेल्प हुई थी इन सभी से। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि आपको ये चीज़ करनी चाहिए। तो मेरा काम तो समझाना है और आपकी मर्जी है कि आप किस तरीके से अपनी तैयारी करते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, and all the best for your exam.